ये सफलता का मुख्य आधार सकारात्मक सोच और निरंतर प्रयास है। अगर आप पॉजिटिव थिंकिंग रखेंगे और निरंतर प्रयास करेंगे तो आप भी जरूर सफल हो जाएंगे। देखिए आज है 31 जनवरी का दिन और देखिए आज के वीडियो में टोटल 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों पर हम चर्चा करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। लेकिन इस सब बता दूं, देखिए आप आज के वीडियो की जो PDF है इसको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से और साथ में हमारे Teligram चैनल से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और जो लोग नए वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, साथ में बेल आइकन प्रेस करके वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। देखिए वार्षिकांक 2022-23 की जो PDF है इसकी लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स दी गई है, वहाँ पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। देखिए आज का पहला प्रश्न हमारा है, ऑस्ट्रेलियन ओपन चैंपियनशिप 2023 का मेंस सिंगल टाइटल किसने जीता है? तो देखिए इस प्रश्न का सही उत्तर है नोवाक जोकोविच। नोवाक जोकोविच ने अभी हाल ही में लगातार दसवीं बार रिकॉर्ड जो है ऑस्ट्रेलियन ओपन का खिताब जीत लिया है और इन्होंने फाइनल मैच में ग्रीक खिलाड़ी स्टेफानोस सिट्सिपास को हराकर जो है ये ऑस्ट्रेलियन ओपन चैंपियनशिप 2023 का मेंस सिंगल टाइटल जीता है। और देखिए इस ऑस्ट्रेलियन ओपन चैंपियनशिप 2023 में जो आपका वीमेंस सिंगल चैंपियनशिप का टाइटल था इसको जीता है बेलारूस की आर्याना सबलेंका ने। और देखिए खास बात और है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। देखिए जो आपके नोवाक जोकोविच है इन्होंने रिकॉर्ड दसवीं बार ऑस्ट्रेलियन ओपन को जीता है, ठीक है। और एक खास बात और, ये इनके करियर का बाईसवां ग्रैंड स्लैम खिताब था। ये सारे पॉइंट ऐसे ही एग्जाम में प्रश्न के रूप में पूछे जाते हैं, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ, तो इसको नोट कर लीजिएगा। और देखिए नोवाक जोकोविच इस जीत के साथ ही सबसे अधिक ग्रैंड स्लैम यानी कि 22 ग्रैंड स्लैम टाइटल जीतने वाले राफेल नाडाल के रिकॉर्ड की उन्होंने हाल ही में बराबरी कर ली है। और इसके अतिरिक्त जो आपके नोवाक जोकोविच है इन्होंने अब तक सात विंबलडन, तीन अमेरिकन ओपन और दो फ्रेंच ओपन जो है जीता है, ठीक है। तो इस पेज का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, नोट कर लीजिएगा इसको। और दूसरा प्रश्न है कि पांचवां खेलो इंडिया यूथ गेम्स किस राज्य में शुरू हुआ? तो देखिए पांचवां खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो है मध्य प्रदेश में हाल ही में शुरू हुआ है तीस जनवरी 2023 से। और देखिए आपको बता दूं इसमें जो है कई target Olympian Olympic podium scheme यानी कि टॉप्स के एथलीट भी जो है प्रतिस्पर्धा करेंगे इस खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 में। और देखिए खास बात और, अभी हाल ही में भारत के केंद्रीय खेल एवं युवा कार्यक्रम मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर और मुख्यमंत्री यानी कि मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल के टीटी नगर स्टेडियम में इस खेल महाकुंभ का उद्घाटन किया। नोट कर लीजिएगा इसको। और तीसरा प्रश्न है कि पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 किस टीम ने जीता है? देखिए आज का सेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें जितने भी प्रश्न हैं मैं मुझे लग रहा है कि सभी पेपर में छपेंगे।
देखिए, पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 जिसका आयोजन अभी हाल ही में भारत में ही किया गया था, इसको जर्मनी की टीम ने जीत लिया है। देखिए, अभी हाल ही में ओडिशा के राजधानी भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में एफ I H पुरुष हॉकी विश्व कप फाइनल में जर्मनी ने बेल्जियम को हराकर तीसरी बार पुरुष हॉकी विश्व कप को जीता है। याद रखिएगा, जर्मनी ने बेल्जियम को हराकर जो है जो पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 था इसका खिताब जीता है। आपको बता दूँ, इससे पहले जर्मनी जो है 2002 में और 2006 में इसका विजेता रहा था, यानी कि पुरुष हॉकी विश्व कप का विजेता रहा था। तो लगातार मतलब लगातार तो नहीं कह सकते हैं, मतलब तीसरी बार जो है विजेता बना है कौन? जर्मनी, पुरुष हॉकी विश्व कप का। देखिए, यहाँ पे कुछ चीज़ें मैं आपको और बताने जा रहा हूँ, जैसे कि सबसे अधिक बार पुरुष हॉकी विश्व कप को किसने जीता है, ये चीज़ एग्जाम में पूछी जाएगी। तो देखिए, पुरुष हॉकी विश्व कप में सर्वाधिक टाइटल जीतने वाला रिकॉर्ड पाकिस्तान के पास है। अब तक चार बार वर्ल्ड चैंपियन रह चुका है पुरुष हॉकी विश्व कप का पाकिस्तान, इसको भी नोट कर लीजिएगा। और एक खास बात और है, देखिए भारत जो है इस बार चूक गया। देखिए पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 में भारत नौवें स्थान पर रहा था, यानी कि भारत का प्रदर्शन बहुत ही खराब रहा। तो यहाँ पे पॉइंट नोट कर लीजिए कि जर्मनी ने जो है बेल्जियम को हराकर तीसरी बार पुरुष हॉकी विश्व कप को जीत लिया है, ठीक है। और चौथा प्रश्न है कि राष्ट्रपति भवन स्थित जो मुगल गार्डन है इसका नाम बदलकर क्या रख दिया गया। देखिए, नाम बदलने वाले प्रश्न बहुत ही एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो जो आपका राष्ट्रपति भवन में मुगल गार्डन था, अब इसका नाम बदलकर अमृत उद्यान कर दिया गया है। आपको बता दूँ कि सितंबर 2022 में, यानी कि पिछले साल सितंबर महीने में केंद्र सरकार ने राजपथ का नाम बदलकर कर्तव्य पथ कर दिया था। तो राजपथ उस समय कर्तव्य पथ हो गया था और राष्ट्रपति भवन में बने जो आपका ये अमृत उद्यान है, जो कि पहले मुगल गार्डन था, इसका इतिहास आपको बता दूँ, इसको जो है 1928-29 में बनाया गया था। ये लगभग 15 एकड़ में फैला हुआ है। और देखिए, इस गार्डन में मशहूर शख्सियतों राजा राम मोहन राय, जॉन एफ केनेडी, महारानी एलिजाबेथ, मदर टेरेसा और क्रिश्चियन डायर जैसे लोगों के नाम पर जो है गुलाब के फूलों का नामकरण किया गया है। यानी कि जो गुलाब के फूल हैं उनका विभिन्न नाम किया गया है महान हस्तियों के नाम पर। और पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में किस देश के साथ भारत ने सालाना 12 चीतों को भारत लाने के लिए समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? तो देखिए, भारत ने हाल ही में दक्षिण अफ्रीका के साथ एक समझौता किया है सालाना 12 चीतों को भारत लाने के लिए। देखिए, भारत और दक्षिण अफ्रीका ने अगले 8 से 10 वर्षों के लिए, यानी कि अगले 8 से 10 सालों के लिए जो है प्रतिवर्ष, यानी कि हर साल 12 अफ्रीकी चीतों को भारत लाने के लिए 27 जनवरी 2023 को एक समझौते ज्ञापन पर हाल ही में हस्ताक्षर किया। और इस समझौते के मुताबिक अगले महीने दक्षिण अफ्रीका से 12 चीतों को भारत लाया जाएगा। और पिछले साल की बात करें तो देखिए, पिछले साल हमने नामीबिया से भारत में 8 चीतों को जो है लाया था और इन चीतों को मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में रखा गया था। तो अगले महीने यानी कि फरवरी में 12 चीते आएंगे कहाँ से? दक्षिण अफ्रीका से, याद रखिएगा इसको।
और छठवां है कि हाल ही में भारतीय अंडर 19 महिला क्रिकेट टीम ने फाइनल में किस टीम को हराकर पहला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीत लिया है? तो देखिए एक खास बात और है, भारत के लिए बहुत ही गौरव की बात है, भारत हॉकी चैंपियनशिप में तो चूक गया लेकिन क्रिकेट में नहीं चूका है। देखिए भारत की जो अंडर 19 महिला क्रिकेट टीम थी इसने फाइनल मैच में इंग्लैंड को हराकर अपना पहला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीत लिया है। देखिए आपको बता दूँ, भारतीय महिला टीम जो है ये फाइनल मैच में इंग्लैंड को इसने सात विकेट से हराया था, यानी कि भारत की टीम ने इंग्लैंड को सात विकेट से हराकर जो है विश्व चैंपियनशिप बनने का एक तरीके से गौरव प्राप्त किया। देखिए भारतीय टीम का नेतृत्व शैफाली वर्मा कर रही थी, यानी कि शैफाली वर्मा जो है इस अंडर 19 महिला क्रिकेट टीम की कैप्टन थी और इंग्लैंड की टीम पहले बल्लेबाजी करते हुए 69 रनों का टारगेट भारत को दिया था इसने, जिसे भारत ने तीन विकेट खोकर हासिल कर लिया था। देखिए इंग्लैंड की ग्रेस स्क्रीवेंस को प्लेयर ऑफ द सीरीज घोषित किया गया इस चैंपियनशिप में और इस टूर्नामेंट का जो आयोजन है ये साउथ अफ्रीका में किया गया था। अगर एग्जाम में पूछा जाए कि भारत अंडर 19 महिला क्रिकेट विश्व कप 2023 का आयोजन कहाँ पे किया गया था, तो इसका आयोजन कहाँ पे किया गया था? साउथ अफ्रीका में, जहाँ पर भारत ने इंग्लैंड को हराकर इस चैंपियनशिप का टाइटल जीता, यानी कि अंडर 19 महिला क्रिकेट विश्व कप 2023 को जीत लिया, ठीक है। और सातवां प्रश्न है कि हाल ही में Gujarat ports infrastructure company limited ने गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर का जो पहला सीईओ है इसको किसको नियुक्त किया गया है? तो देखिए Gujarat ports infrastructure company limited ने अभी हाल ही में माधवेंद्र सिंह को गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर का पहला चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर नियुक्त किया है। देखिए जो गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर है ये देश में अपनी तरह का पहला कमर्शियल मैरीटाइम क्लस्टर है, जिसका उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय मानकों की समुद्री सेवाओं के लिए एक केंद्र बनना है, बनाना है। और जो आपका जीएमसी है यानी कि गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर है, ये गांधीनगर में स्थित गिफ्ट सिटी में समुद्री शिपिंग और रसद सेवा प्रदाताओं का एक बड़ा तंत्र स्थापित करना चाहता है। आठवां कि कौन सा देश माबजा जांगबो नदी पर एक विशाल बाँध बना रहा है? देखिए वर्तमान में जो आपका ये माबजा जांगबो नदी है ये काफ़ी चर्चा में है, ये आपका चीन में है और चीन इस पर जो है एक विशाल बाँध बना रहा है। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा एक इंटरनेशनल न्यूज़ हमारे पास आ गई है जो कि इम्पोर्टेंट है, तो यहाँ पर इस न्यूज़ से जुड़े सभी पॉइंट्स में हम चर्चा करेंगे, ध्यान से सुनिएगा। देखिए ड्रैगन यानी कि चीन ने नेपाल, भारत और चीन के ट्राई जंक्शन पर, यानी कि जहाँ पर नेपाल, भारत और चीन की सीमाएँ मिलती हैं वहाँ पर एक विशाल बाँध के काम को तेज कर दिया है। और आपको बता दूँ ताज़ा सैटेलाइट तस्वीरों से खुलासा हुआ है कि चीन ने साल 2021 में माबजा जांगबो नदी पर एक विशाल बाँध बनाना शुरू कर दिया था, जो कि ट्राई जंक्शन से मात्र कुछ ही किलोमीटर दूर है। यानी कि जहाँ पर भारत, चीन और नेपाल की सीमा आपस में टच होती है वहाँ से कुछ ही दूर स्थित है ये बाँध जो बन रहा है, जिसका नाम जो बन रहा है कहाँ पर, माबजा जांगबो नदी पर।
और देखिए जो विश्लेषक है इनका कहना है कि उत्तराखंड के पास बन रहे चीन के इस बाँध से भविष्य में चीन इस इलाके में पानी का पूरा नियंत्रण स्थापित कर सकता है। यानी कि चीन चाहे तो अपना ये बाँध जो बना रहा है अचानक इसका पानी छोड़ेगा, उत्तराखंड में बाढ़ आ जाएगी। जब उत्तराखंड में बाढ़ आएगी तो देखिए वो पानी यहाँ के गंगा में मिलेगा और फिर आसपास के गंगा के इलाकों में भी बाढ़ आ जाएगी। तो कैसे गंगा नदी से टच है ये नदी, मैं आपको बताता हूँ। देखिए जो मापजा चांगबो नदी है ये भारत में अंततः गंगा में शामिल होने से पहले नेपाल में घाघरा या फिर करनाली के रूप में बहती है। यानी कि जो आपका ये मापजा जांगबो नदी है ये चीन में तो इस नाम से जानी जाती है, लेकिन ये नेपाल में जो है घाघरा या फिर करनाली नदी के रूप में बहती है। जो घाघरा आपका जो है देखिए आप अगर लखनऊ से गोरखपुर आएँगे तो बीच में पड़ेगा घाघरा वाला पुल आपका, ठीक है। तो वही नदी नेपाल से आई हुई है, जो कि बाद में वो नदी आगे चलकर गंगा नदी में मिल जाती है। देखिए साइमन ने इमेजरी की व्याख्या कर बताया कि ये बाँध जो बन रहा है ये भारत और नेपाल के साथ चीन की सीमा के तिराहे के उत्तर कुछ किलोमीटर दूर पर स्थित है। देखिए भारत में गंगा से मिलने से पहले जो मापजा चांगबो नदी है ये नीचे की ओर घाघरा या फिर करनाली नदी में बहती है। देखिए मापजा जांगबो कैलाश पर्वत से निकलती है, लेकिन ये करनाली के गंभीर रूप से महत्वपूर्ण जल की एक प्रमुख सहायक नदी नहीं है। आपको बता दूँ करनाली नदी यमुना नदी के बाद गंगा की लंबाई के हिसाब से दूसरी सबसे बड़ी सहायक नदी है और ये आयतन के हिसाब से गंगा की सबसे बड़ी सहायक नदी भी है। तो इसको नोट कर लीजिएगा। और हमारा अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस देश के लौह पुरुष साइबर सॉरी साइबर नहीं साबिर है, ठीक है। तो साबिर का अली का सड़सठ साल की उम्र में निधन हो गया। देखिए साबिर अली इंडियन क्रिकेटर थे, भारत के क्रिकेटर थे, जिनको लौह पुरुष कहा जाता था। देखिए टोक्यो में इन्होंने उन्नीस सौ इक्यासी एशियाई एथलेटिक्स चैंपियनशिप में डेकथलान स्वर्ण जीतने वाले ये पहले भारत के आयरन मैन साबित हुए थे, ठीक है। तो भारत के आयरन आयरन मैन साबिर अली का जो हाल ही में निधन हो गया है। और साबिर अली ने जो है 1979 और 1985 के बीच भीषण स्पर्धा में लगातार आठ ओपन राष्ट्रीय खिताब जीता था। और ये रेलवे की तरफ से खेलते थे और रेलवे स्टार साबिर अली अंतर्राज्यीय मुकाबले में भी अपराजय थे। इन्होंने हरियाणा का लीडरशिप किया था, जिसमें इन्होंने 1979 और उन्नीस सौ इक्यासी में दो बार जो है जीता था। और दसवां की हाल ही में किस तिथि को विश्व उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग दिवस यानी कि world neglected tropical disease day मनाया जाता है? तो देखिए तीस जनवरी को हम मनाते हैं विश्व उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग दिवस को। देखिए आपको बता दूं जो आपका उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग होता है, ये रोग जो है विभिन्न प्रकार के रोगजनकों यानी पैथोजन जैसे कि वायरस, बैक्टीरिया, प्रोटोजोआ और परजीवी यानी कि पैरासाइट के कारण होता है। आपको बता दूं जो पहला विश्व उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग दिवस था ये 30 जनवरी 2020 को आयोजित हुआ था। तो हर साल अब 30 जनवरी को हम क्या मनाते हैं, world neglected tropical disease day यानी कि विश्व उपेक्षित उष्णकटिबंधीय रोग दिवस को।
और अब हम बात करेंगे आज के सभी क्वेश्चन पे, तो सभी लोग कमेंट बॉक्स में आंसर देंगे। पहला प्रश्न आपके लिए कि हाल ही में किस देश में मेडिकल इमरजेंसी की घोषणा की गई, बताइए। और आपको बताना है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने किसानों को खाद और कीटनाशकों का छिड़काव करने के लिए ड्रोन उपलब्ध कराने की घोषणा की है। और आपको बताना है कि हाल ही में किस राज्य ने 25 जनवरी 2023 को अपना तिरपनवां स्थापना दिवस मनाया। और कमेंट बॉक्स में बताइए कि हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने नूतन नागरिक सहकारी बैंक अहमदाबाद पर कितना जुर्माना लगाया है। और आपको बताना है कि हाल ही में किस ई कॉमर्स कंपनी ने भारत में तेजी से डिलीवरी के लिए dedicated air cargo service launch की है। और अब हम बात करेंगे कल के पूछे गए सभी क्वेश्चन के क्षेत्रों की। देखिए 28 जनवरी को हम लाला लाजपत राय की जयंती मनाते हैं हर साल, और 28 जनवरी को हम डेटा गोपनीयता दिवस भी मनाते हैं, यानी कि डेटा प्राइवेसी डे मनाते हैं। और एरो इंडिया शो 2023 का जो आयोजन है ये 13 से 17 फरवरी तक बेंगलुरु में किया जाएगा, इसको नोट कर लीजिएगा। और देखिए जो आपका कोहिमा है यहाँ पर तीसरा ऑरेंज फेस्टिवल मनाया गया हाल ही में। और यूनियन बजट 2023-24 का जो हलवा सेरेमनी है ये 26 जनवरी को आयोजित किया गया था। तो इसी प्रश्न के साथ आज का वीडियो समाप्त होता है। जय हिंद।